बच्चों लास्ट क्लास में हमने डायमेंशन को और unit एंड मेजरमेंट वाले टॉपिक को समझा था। अब हम बात कर रहे हैं आपसे एप्लीकेशन ऑफ डायमेंशंस की। तो डायमेंशन हमारे किस काम आती है, उसकी क्या क्या एप्लीकेशंस है वो देखेंगे। तो पहली एप्लीकेशन है आपकी प्रिंसिपल ऑफ होमोजीनिटी। अच्छा, इसका मतलब क्या है? हम ये चेक करेंगे कि जो हमारा फॉर्मूला है वो डायमेंशनली करेक्ट है या नहीं। अच्छा, ध्यान रखना, सिर्फ वो डायमेंशनली करेक्ट ही पता लगा पाएगा, वो ये नहीं पता लगा पाएगा कि वो फॉर्मूला ठीक है कि नहीं। हाँ, हम इससे प्रिंसिपल ऑफ होमोजीनिटी से पता लगा सकते हैं कि एल एच एस और आर एच एस की डायमेंशंस इक्वल है कि नहीं। आगे देखते हैं। अब बात आती है 9th क्लास में आपने कुछ इक्वेशंस पढ़ी होगी मोशन की, v equal to U plus A T, S is equals to U T plus half A T square, v square minus U square equals to two A S. ये इक्वेशंस हम जानते हैं कि करेक्ट है, ठीक है। अब हम इनको चेक करेंगे डायमेंशनली, जिससे हमारा ये प्रिंसिपल ऑफ होमोजीनिटी हमें समझ आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पे v क्या है? V है आपका फाइनल वेलोसिटी, u है आपका इनिशियल वेलोसिटी, t है आपका टाइम पीरियड, s है आपका डिस्प्लेसमेंट और a है एक्सेलरेशन। ये सारी बातें हम जानते हैं। अच्छा, v और u दोनों है तो वेलोसिटी, तो उनकी डायमेंशंस भी सेम होंगी, L one T minus one. S आपका डिस्प्लेसमेंट, unit कहें तो इसकी मीटर और डायमेंशन कहें तो सिर्फ लेंथ। एक्सेलरेशन आपका मीटर पर सेकंड स्क्वायर और dimension L one T minus two, ठीक है। अब हमने पूछा क्या ये फॉर्मूला डायमेंशनली करेक्ट है, तो भाई एक तो ले लो एल एच एस, एक ले लो आर एच एस और दोनों की डायमेंशंस इक्वेट करो। एल एच एस यानी कि वेलोसिटी और डायमेंशन है L one T minus one, इसे इक्वेशन वन बना के छोड़ दिया। आर एच एस यानी कि यू प्लस ए टी, ठीक है। यू की डायमेंशन क्या है, L one T minus one, acceleration की डायमेंशन है L one T minus two और टाइम की है टी वन। अब ज़रा ध्यान दो, एक्सेलरेशन इनटू टाइम, इनमें बेस सेम है आपका तो पावर ऐड होगी, कर दिया ऐड, माइनस टू में एक ऐड किया तो माइनस वन बन गया। अगर दोनों की डायमेंशन सेम दिखाई दे रही हो तो ऐड करने पर वही डायमेंशन आ जाएगी L one T minus one, ठीक है। अब इसके बाद बारी आती है, आप इक्वेशन वन को और इक्वेशन टू को इक्वेट करो।
इक्वेट करने पे हमें मिला कि v is equal to U plus A T dimensionally correct है, डायमेंशनली करेक्ट है, बार बार बोल रहा हूँ, आगे इसका एग्जाम्पल देके समझाऊंगा अभी आपको। दूसरी इक्वेशन उठाई हमने, s is equals to U T plus half A T square. तो यहाँ पे एल एच एस क्या है, एस यानी कि लेंथ, इसे इक्वेशन वन बना के छोड़ दो। आर एच एस क्या है, U T plus half A T square. U की डायमेंशन मैं जानता हूँ L one T minus one, T की डायमेंशन मैं जानता हूँ टी वन, हाफ की कोई डायमेंशन नहीं होती। एक्सेलरेशन की L one T minus two, time की टी वन का स्क्वायर। अच्छा ध्यान रखना, इसकी पावर की पावर है, मल्टीप्लाई हो जाएगी। फिर वही बेस वाली बात, बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी और माइनस टू में प्लस टू ऐड करोगे तो वो ज़ीरो हो जाएगा। ये छोटी छोटी बातें बताने की ज़रूरत नहीं है ना। टी की पावर माइनस वन, टी की पावर वन खत्म हो जाएंगे। आगे फिर वही दोनों की डायमेंशन सेम है, ऐड हो जाएंगी। इक्वेशन वन और टू को देखने पर पता चलता है कि S is equals to U T plus half A T square dimensionally correct है। अब हम बात करते हैं ये डायमेंशनली करेक्ट का मतलब क्या है। एक काम करो, आप फॉर्मूला लो ये S is equals to thirty U T plus five by two A T square. Formula गलत है, आप इसे क्वेश्चन करोगे आंसर आपके गलत आएंगे, लेकिन डायमेंशनली करेक्ट है। तो डायमेंशन किसको नहीं पढ़ पाती, एक तो कांस्टेंट को और एक उन चीज़ों को जिसमें साइन और जिसमें डायमेंशन नहीं आती। जैसे ज़रा एक क्वेश्चन देखो, अगर मैं प्रेशर को कहूँ एच रो जी तो ठीक है, और उसके साथ टेन थीटा ले लूँ तो भी ठीक है, क्योंकि ये डायमेंशन लेस क्वांटिटी है। और अगर ये डायमेंशन लेस है तो डायमेंशन वाला फॉर्मूला इसे या प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी इसे नहीं पकड़ पाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। अगली बात आती है आपकी इस फॉर्मूले की, V square minus U square is equals to two A S. इसको आप खुद करो, ये कुछ एग्जाम्पल दिए मैंने, यहाँ बताया भी है, ये तीनों तो करेक्ट हैं, ये तीनों करेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी डायमेंशनली करेक्ट पाए जाएंगे ये।
तो यहाँ पर प्रिंसिपल ऑफ होमोजीनिटी वाला टॉपिक कंप्लीट। अब आते हैं हम दूसरी एप्लीकेशन पे। डायमेंशन की दूसरी एप्लीकेशन है unit कन्वर्जन। यहाँ पे हम सिर्फ सिस्टम को कन्वर्ट करेंगे। unit कन्वर्जन में हम सिस्टम ऑफ unit को कन्वर्ट करेंगे। अब ज़रा ध्यान देना, ये सिस्टम ऑफ unit कैसे कन्वर्ट होगा। जैसे मैंने आपसे कहा, मैं कहाँ लिखूँ, थोड़ी जगह चाहिए, ये देखो, सी जी एस को कन्वर्ट करो एम के एस में। हाँ तो ये पॉसिबल है, यानी कि मैं सेंटीमीटर को मीटर में, या ग्राम को किलोग्राम में, या सेकंड को सेकंड में, या सेकंड को आर में कन्वर्ट कर सकता हूँ। क्या, क्या मैं ग्राम को सेकंड में कन्वर्ट कर सकता हूँ? नहीं, ये तो फिजिकल क्वांटिटी चेंज हो गई। क्या मैं आर को मीटर में कन्वर्ट कर सकता हूँ? नहीं। तो ये गलती मत करना, ठीक है। यहाँ सिस्टम ऑफ unit कन्वर्जन का मतलब ये नहीं है कि आप unit को उसके सिस्टम में तो कन्वर्ट कर सकते हैं, unit को कन्वर्ट नहीं कर सकते कि फिजिकल क्वांटिटी ही बदल दो। यहाँ पर एक चीज़ देखी हमने कि जनरली जो यहाँ पे ये चीज़ें आ रही हैं, ये सेंटी, मिली, किलो, पीको, ये सब ten raise to the power है, मतलब टेन की power one, two, three, four, five, यानी कि मल्टीपल्स हैं टेन के। तो इनको हमने एक कैटेगरी बना दी, उसे बोलते हैं हम मैट्रिक्स, दस या दस के मल्टीपल। अब ज़रा ध्यान दो, अब अगर टेन की पावर एक हो तो इसका मतलब दस या टेन, उसको हम कहेंगे deca. Ten raise to the power two हो तो उसको हम उस, उसका मतलब है हंड्रेड और उसको हम कहेंगे hecta. Ten raise to the power three है तो उसका मतलब है थाउजेंड, उसे हम कहेंगे kilo. Ten raise to the power six है तो इसका मतलब टेन लाख, इसको हम कहेंगे मैक्रो। मैक्रो को कैपिटल एम से भी दिखाया जाता है, मिलियन भी कहते हैं, सुना ही होगा मिलियन, और मेगा भी कहते हैं। मेगा आपने सुना होगा, जनरली ये जो कंप्यूटर में स्टोरेज के लिए यूज़ होती है unit मेगा बाइट में, ठीक है। उसके बाद बारी आती है ten raise to the power nine, इसका भी आपने giga byte, ten raise to power twelve terabyte, ये तीनों की तीनों ना आपने बहुत ज़्यादा सुनी है मेमोरी स्टोरेज की unit के तौर पे, ठीक है। बाइट वहाँ पे स्टोरेज है, तो स्टोरेज की unit है, और टेरा, मेगा और ये गीगा, ये तीनों क्या समझा रहे हैं कि कितनी स्टोरेज हो रही है ten raise to the power, ठीक है। दस लाख है, एक बिलियन है या हज़ार बिलियन है, तो वो समझाता है ये आपका मेगा, गीगा और टेरा रिस्पेक्टिवली।
फिर हमने कहा अगर इसी की पावर को हम इन्वर्स में ले जाएं तो वन अपॉन टेन को हम लिख सकते हैं ten raise to the power minus one, one upon hundred को हम लिख सकते हैं ten raise to the power minus two, one upon thousand को हम लिख सकते हैं ten raise to the power minus three, one upon ten lakh को हम लिख सकते हैं ten raise to the power minus six. अब ज़रा ध्यान दो, ten raise to power minus one का मतलब deci, ten raise to the power minus two का मतलब centi, ten raise to the power minus three का मतलब milli, ten raise to the power minus six का मतलब micro, ten raise to the minus nine का मतलब नैनो, और ten raise to the power minus twelve का मतलब पीको। ठीक है, इनके सिंबल याद रखना बेटा, जैसे डेसी के लिए डी, सेंटी के लिए सी। अच्छा, माइक्रो का हो जो सिंबल है ये है म्यू। कुछ मत समझो, बस ये समझो एक यू बनाया और उसके आगे एक टांग खींच दी। ठीक है, आगे चलते हैं। यहाँ कुछ छोटे मोटे हमने एग्जाम्पल ले लिए हैं, जैसे आपको कोई कहे कि सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करो तो आप सेंटी की वैल्यू लिख दो, हो गया कन्वर्ट। पीको की वैल्यू लिख दो, नैनो की वैल्यू लिख दो, माइक्रो की वैल्यू लिख दो। बार बार बोल रहा हूँ, माइक्रो के सिंबल को याद रखना। ये गीगा है, गीगा और एन का मतलब न्यूटन, गीगा की वैल्यू लिख दो, किलो की वैल्यू लिख दो, ख़त्म कहानी। तो ये आपका बेसिक सी बात हो गई कि unit कन्वर्जन क्या होता है। लेकिन अगर मैं न्यूटन, जैसे अभी न्यूटन लिया था, इसको खोल दूँ केजी मीटर पर सेकंड में और फिर कन्वर्ट करने को कहूँ तो, तो सोचना पड़ेगा थोड़ा सा, है ना, अभी उसकी बात करेंगे। अब वो कहता है काम करो, आप पिकोमीटर को किलोमीटर में कन्वर्ट कर दो। पिकोमीटर का मतलब क्या है, रुको अब ठीक है, ten raise to the power minus twelve metre. एक काम तो हो गया, जो मुझे मीटर चाहिए था वो तो मिल गया, अब किलो ढूंढना है। आसान सा तरीका, किलो से मल्टीप्लाई, किलो से डिवाइड। किलो की पावर माइनस थ्री नहीं थ्री होती है, वही किलो से मल्टीप्लाई, किलो से डिवाइड, ठीक है, और मीटर एज इट इज़। ये अगर ऊपर जाएगा तो इसकी पावर क्या हो जाएगी, इनवर्स। तो ten raise to the power minus fifteen kilometre, ये वैल्यू बनी एक पिकोमीटर के इक्वल। हो गया क्वेश्चन। एक और क्वेश्चन देखते हैं।
मिलीग्राम को नैनोग्राम में, मिलीग्राम को आप ये लिख सकते हो नैनो से मल्टीप्लाई और नैनो से डिवाइड। ये लो ten raise to power plus six nanogram. तो आप कह सकते हो कि मिलीग्राम बन गया टेन के पावर सिक्स नैनोग्राम के इक्वल। ये लो, आगे दोनों क्वेश्चन समझ में, आगे चलते हैं। अगर हम बात करें पिकोमीटर को कन्वर्ट करो गीगामीटर में, गीगा सेकंड को कन्वर्ट करो नैनो सेकंड में, तो अब हो जाएंगे ना क्वेश्चन। इनको अटेम्प्ट करो, प्रैक्टिस करना ज़रूरी है बेटा इन छोटी छोटी चीज़ों की, इससे वैल्यू याद हो जाएगी आपको। जैसे नैनो है, गीगा है, इनकी वैल्यू याद कैसे करोगे। इस क्वेश्चन में आपको जी की और एच की डायमेंशन निकालनी है, ये क्वेश्चन भी करना है अटेम्प्ट। अब बारी आती है unit कन्वर्जन की, जिसकी मैं बात कर रहा था। ये पूरे सिस्टम को लेके कन्वर्ट कर रही है, जैसे एम के एस को सी जी एस में। देखो मान लो कि आपको ढूंढना जो है, यानी कि जो फाइंड करना है वो है ये N one M one L one T one, और आपको गिवन है N two M two L two T two, ठीक है। तो एक चीज़ का ध्यान रखना है, एम की पावर, एल की पावर और टी की पावर ये सेम होनी चाहिए, यानी कि डायमेंशन दोनों तरफ सेम होनी चाहिए। अगर डायमेंशनली फॉर्मूला करेक्ट होगा तो ही मैं unit कन्वर्ट कर पाऊंगा, नहीं तो नहीं कर पाऊंगा। तो एन वन ये तो पता ही है आपको, एम का मतलब मास, एल का मतलब लेंथ, टी का मतलब टाइम। तो इन दोनों इक्वेशंस को इक्वेट किया, एन वन एम वन की पावर ए, एल वन की पावर बी, टी वन की power C is equals to N two M two की पावर ए, एल टू की पावर ए और टी टू की, एल टू की पावर बी और टी टू की पावर सी। एक काम करो, इन सब को उठा के इधर ले जाओ, यहाँ सिर्फ एन वन रखो और यहाँ रखो N two M two by M one, L two by L one, T two by T one.
अब m में power I A, M two by M one की, एल में पावर आई बी और टी में पावर आई सी, और ये एन वन हमें ढूंढना है। ठीक है, ये क्वेश्चन में गिवन मिलेगा, ये ऊपर के तीनों गिवन मिलेंगे और जो नीचे के तीनों हैं उसकी फॉर्म में ढूंढना है। देखते हैं क्वेश्चन करके देखते हैं। कन्वर्ट करो वन किलोमीटर पर सेकंड स्क्वायर, यानी कि एक्सेलरेशन की बात चल रही है, को मीटर पर सेकंड स्क्वायर में हो जाएगा। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए किस किस फिजिकल क्वांटिटी की unit है, ये एक्सेलरेशन की unit है, तो इसकी डायमेंशन भी लिखनी पड़ेगी। तो लिखो डायमेंशन ऑफ एक्सेलरेशन क्या है आपका, M zero L one T minus two. इस डायमेंशन से आपको ए, बी और सी मिल जाते हैं। देखो ये मिला ए, ये मिला बी, ये मिला सी। ठीक है, अब हमें गिवन क्या है, किलोमीटर और सेकंड, और ये एन टू वन, ये ध्यान लिखा है देखो वन। अच्छा ज़रूरी नहीं है वन हो, ये पाँच सौ हो सकता है, टेन के पावर माइनस थ्री हो सकता है, जो मर्जी हो सकता है। अगले क्वेश्चन में कुछ अलग ले लेंगे। अब देखो <coughs> ढूंढना क्या है हमें, मीटर पर सेकंड और एन वन को ढूंढना है। आ जाओ, तो इस वाली इक्वेशन में पुट कर दें, ये लो N one is equals to N two, M two by M one, L two by L one, T two by T one, और पावर देखो क्या है, पहले की ज़ीरो, दूसरे की वन, और ये कहाँ से आई आपकी, ये आई आपकी डायमेंशन से। कहाँ से आई, डायमेंशन से। ठीक है, अब आगे चलते हैं। N one is equals to N two कितना था, वन। ठीक है, ये तो ज़ीरो ही हो, इसकी तो पावर ख़त्म हो गई, ये वन बन गया। किसी की पावर ज़ीरो हो तो उसकी वैल्यू वन बन जाती है। लेंथ कितना था, kilometre by metre, second by second, ये तो गया। इसको अगर मैं काटूं तो हम जानते हैं थाउजेंड आएगा, ये तो वन ही हो गया, इसलिए इसकी पावर का कोई मतलब नहीं। तो N one is equals to thousand, आप कह सकते हो कि one kilometre per second square thousand metre per second square के इक्वल होगा। एक और क्वेश्चन देखा हमने, कन्वर्ट करो पचास न्यूटन को डायंस में। ये एम के एस unit है और ये सी जी एस unit है, दोनों की दोनों फोर्स की unit है। किसकी unit है, फोर्स की। ठीक है, आ जाओ। तो सबसे पहले तो ये लिखो न्यूटन और डायन, फोर्स की unit है। अब लिखो फोर्स की डायमेंशन, फोर्स की डायमेंशन क्या है? F M one L one T minus two. तो आपके पास ए आ गया, बी आ गया, सी आ गया। अब इस फॉर्मूले को लगा सकते हैं हम। अब ज़रा ध्यान देना, जो यहाँ पे ए है वो है वन, बी वन और C minus two. N two कितना है देखते हैं, पचास, तो न्यूटन नहीं, सिर्फ पचास, ठीक है। चलो तो एन टू आपका पचास है, ऊपर जो लिखा जाना है वो है एम के एस, नीचे जो लिखा जाना है वो है सी जी एस। इसको काटेंगे तो आएगा थाउजेंड, इसको काटेंगे तो आएगा हंड्रेड। अच्छा ये तो पता है ना, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, तो जो आपका एन टू आया, एक मिनट रुको, एन वन वो आया fifty into thousand into hundred, यानी कि five into ten raise to the power six. तो आप कह सकते हो कि भैया पचास न्यूटन बराबर है पचास लाख डाइन्स के, ठीक है। तो एक न्यूटन किसके इक्वल हुआ? Ten raise to the power five dynes के। इसे याद रखना कन्वर्जन के तौर पे, ठीक है। अब ऐसे ही एक क्वेश्चन कहता है कि कन्वर्ट करो हंड्रेड जूल को अर्ग्स में, कर देंगे। अब आपकी जूल जो unit है वो वर्क की है, अर्ग भी unit जो है वो वर्क की है, दो जूल है एम के एस और अर्ग है सी जी एस, और ये हंड्रेड क्या है आपका N two. आप जानते हो वर्क की डायमेंशन क्या होती है? M one L two T minus two, M one L two T minus two. तो आपको ए मिल गया, बी मिल गया, सी मिल गया, काम हो गया। फिर तो सिर्फ फॉर्मूला पुट करना है, ठीक है। एनसीईआरटी का एक क्वेश्चन है, ये देखो, ये तो हो जाएगा। इसमें आपको ए बी और सी दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब बताता हूँ मैं आपको, ये क्या है, ये नई चीज़ है, इसके बारे में कराऊंगा अभी बेटा मैं अभी आपको, जब वो कराऊंगा ना कि किसी प्लानट का साइज़ मेज़र करो, किसी प्लानट का अर्थ से डिस्टेंस मेज़र करो, फार डिस्टेंसेस, तब ये light year, angstrom, astronomical unit, parsec, इन सब के बारे में बताऊंगा। अभी के लिए आप इतना समझ लो, लाइट ईयर का मतलब है वो डिस्टेंस जो लाइट एक साल में चलती है, वो है nine point four six ten raise to the power fifteen metre, और वो भी वैक्यूम में, क्योंकि वैक्यूम में लाइट की स्पीड होती है three into ten raise to the power eight metre per second, और वो फिक्स होती है। और अगर मीडियम बदलेगा तो वो ये डिस्टेंस भी बदलेगा और वो वेलोसिटी भी बदलेगी। ये केस तो अभी कराया है। अच्छा ये देखो ज़रा, ये आपके जी के कांस्टेंट की वैल्यू, ये उसकी unit है। यहाँ ए बी सी देखने में दिक्कत आ रही है, वन टू माइनस टू, यहाँ पे थ्री माइनस टू माइनस वन, ऐसा इसलिए क्योंकि ये ड्राइव्ड unit है, फंडामेंटल नहीं है। इसे कन्वर्ट करो, चलो करते हैं। <clears throat> हमने लिखा G six point six seven ten raise to the power minus eleven newton metre square per K G square है। एक बारी रीचेक कर लेते हैं। हाँ जी, अब न्यूटन को खोल दो K G metre per second square में, और उसे मल्टीप्लाई कर दो मीटर के स्क्वायर के साथ और के जी की पर स्क्वायर के साथ। बेस सेम हो तो पावर ऐड होती है, तो यहाँ से के जी के जी के साथ मल्टीप्लाई होके के जी की पावर माइनस वन बनेगा, मीटर मीटर के साथ मल्टीप्लाई होके क्यूब और सेकंड पर square. Six point six seven ten raise to the power minus eleven. ये क्या है आपका गिवन नंबर एन टू। ए कितना है, ए माइनस वन, बी कितना है थ्री, सी कितना है माइनस टू, ये सारी चीज़ें। अब फिर वही फॉर्मूला लगा दो, N one is equals to N two M two by M one, L two by L one और T two by T one. अब तो हो जाएगा क्वेश्चन। ए बी सी आपको पता है, एन टू आपको पता है, एन वन निकालना है, ठीक है। ये सेंटीमीटर, सेकंड और ग्राम, ये वाली वैल्यू ये फाइंड करनी है, यानी कि नीचे आएगी और ये गिवन है, ठीक है। यहाँ आती है जो गिवन होती है, यहाँ आती है जो फाइंड करनी है। चलो, तो यहाँ पर आपका unit कन्वर्जन वाला टॉपिक खत्म। अब बात करते हैं हम फॉर्मूला डेरिवेशन की। आपको फॉर्मूला ड्राइव करना है यू इसकी डायमेंशन की मदद से, ठीक है। देखते क्या करा हमने। कहा भैया कोई एक्स फिजिकल क्वांटिटी है, एक एक्स नाम की फिजिकल क्वांटिटी है जो डिपेंड करती है वाई पे, जेड पे और पी पे, और इनकी पावर है ए, बी और सी। तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, एक्स डिपेंड करती है y raise to the power a, z raise to the power b और p raise to the power c। Proportionality का साइन हटाया तो कांस्टेंट आया और फॉर्मूला मिल जाएगा इससे हमें। करके देखते हैं क्वेश्चन। हम जानते हैं kinetic energy half m v square होती है। इस हाफ का हम इस डायमेंशन वाले फॉर्मूले से पता नहीं लगा सकते, एक्सपेरिमेंटल कैलकुलेशन से पता लगाना होगा। हमने एक क्वेश्चन लिया जिसमें हमने कहा कि पता लगाओ काइनेटिक एनर्जी क्या होगी मूविंग पार्टिकल्स की जो डिपेंड करती है मास ऑफ दैट पार्टिकल पे और वेलोसिटी ऑफ दैट पार्टिकल पे, ठीक है। तो हमने कहा है जो काइनेटिक एनर्जी है वो डिपेंड करती है मास और वेलोसिटी पे, ठीक है। अब प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाएंगे, कांस्टेंट लेकर आएंगे। अब डायमेंशन लिखते हैं सबकी। काइनेटिक एनर्जी यानी कि एनर्जी यानी कि वर्क डन, डायमेंशन क्या होगी, M one L two T minus two. Mass की डायमेंशन बताने की ज़रूरत नहीं है, और वेलोसिटी, ठीक है। अब इक्वेट करना चालू करो। काइनेटिक एनर्जी आती है आपकी M one L two T minus two. K की कोई डायमेंशन नहीं है, मास की है एम वन, वेलोसिटी की है L one T minus one.
तो यहाँ से मास की पावर आ गई A, one multiply by A, L multiply by B, T multiply minus one को मैंने मल्टीप्लाई किया बी से, माइनस बी आ गई। ठीक है, हमने यहाँ पे ये जो पावर थी ना बेटा ए, ए वन, इसको ए से मल्टीप्लाई कर दिया, ये जो पावर थी वन इसको बी से मल्टीप्लाई कर दिया, ये जो पावर थी माइनस वन इसको बी से मल्टीप्लाई कर दिया और इक्वेट कर दिया इस इक्वेशन से। देखना यहाँ से on comparing power of M L T, M L T की पावर कंपेयर करने पर हमें ए मिला वन के इक्वल, बी मिला टू के इक्वल और फिर से बी मिला टू के इक्वल। ठीक है, ठीक है। अब ए बी बी मिल गया। हमारे पास फॉर्मूला था काइनेटिक एनर्जी का के एम ए वी बी, ए तो वन है, बी टू है, तो काइनेटिक एनर्जी क्या आ गई K M one V two. Experimental calculation से हमें पता चला कि जो के है वो हाफ है और काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला आ गया हाफ एम वी स्क्वायर। आपको जब क्वेश्चन आएगा तो आपको यहीं तक करना है। ठीक है, ऐसे ही एक और क्वेश्चन लेते हैं। मान लो आपको क्वेश्चन आया कि प्रेशर जो है, ये प्रेशर है अंडर वाटर, डिपेंड करता है डेंसिटी ऑफ लिक्विड पे, जिस लिक्विड में उसे डिप किया गया, हाइट ऑफ लिक्विड पे, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पे। ठीक है, अब पहले तो आप ये समझ लो, डेंसिटी का मतलब होता है mass upon volume, height length होती है और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एक एक्सेलरेशन ही होता है। तो मास अपॉन वॉल्यूम के लिए आपकी डायमेंशन बनी M one L cube, length L one और acceleration L one T minus two. एक बारी देख लो तीनों डायमेंशन को, फिर आगे चलते हैं। चलें आगे। देखो अब आप कह सकते हो कि प्रेशर जो है वो डिपेंड करता है, इस ऊपर जो बातें लिखी थी उससे प्रेशर जो है वो डिपेंड करता है डेंसिटी की पावर ए, हाइट की पावर बी और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की पावर सी पे। ठीक है, प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाओ, कांस्टेंट का के लगाओ, P is equals to K rho raise to the power A, H raise to the power B, G raise to the power C. आगे आ जाओ, P की डायमेंशन क्या है, M one L minus one T minus two. Density की डायमेंशन क्या है, M one L minus three. Height की डायमेंशन क्या है, एल वन। जी की डायमेंशन क्या है, L one T minus two. ये पुट करी और हमने इक्वेट कर दी। ये लो देखना ज़रा, pressure is equals to K H rho G. Pressure की dimension M one L minus one T minus two. H की डायमेंशन, के की कोई डायमेंशन नहीं होती, एच की डायमेंशन एल वन, इसकी M one L minus three और जी की L one T minus two. ठीक है, आगे देखते हैं। यहाँ पे एम की पावर कितनी है, one multiply by B. L की पावर कितनी है, पहले वाले में एल की पावर है वन मल्टीप्लाई बाय ए, यहाँ पे है माइनस थ्री बी और यहाँ पे है सी। लास्ट में टी की पावर कितनी है, minus two C. On comparing power of M L T हमें मिलता है पहली equation B equals to one. ये तो एम की पावर कंपेयर करने पे मिला। फिर A minus three B plus C equal to minus one और सी की पावर कंपेयर, टी की पावर कंपेयर करने पे मिलता है minus two is equals to two C. देखो एक वैल्यू तो बी की मिल चुकी, एक ए सी की मिल गई। ठीक है, एक ए वैल्यू आ गई हमारे पास, एक ए वैल्यू आ गई। अब इन दोनों वैल्यू को हम पुट कर देंगे इस इक्वेशन में ए निकालने के लिए। बी की वैल्यू, सी की वैल्यू माइनस वन, तो ए की वैल्यू कितनी आई, वन। ये लो, तो तीनों की वैल्यू वन आ गई। ठीक है, आगे चलें।
यहाँ देखते हैं, हम ए बी सी की वैल्यू लेते हैं, A is equals to B is equals to C is equal to one, और हमारी जो इक्वेशन थी P is equal to K H rho G, उसमें ए बी सी की वैल्यू रख देते हैं। तो प्रेशर क्या आया, एच रो जी। क्यों? क्योंकि एक्सपेरिमेंटली कैलकुलेशन से के की वैल्यू मिली हमें एक। देख लो आराम से, इसको समझो, फिर आगे चलते हैं। ठीक है, अब एनसीईआरटी का एक, एक क्वेश्चन है, उसको देखते हैं हम। Consider a simple pendulum having a bob attached to a string that oscillates under the action of the force of gravity. ठीक है, हमने एक केस लिया है जिसके अंदर एक बॉब है, ये रही लोहे की बॉल या मेटल की बॉल, वो एक धागे से बंधी हुई है और ऑसिलेट कर रही है सिंपल पेंडुलम में। ठीक है, तो वो कहता है, असली क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होता है, suppose that the period of oscillation of simple pendulum depends on, किस किस पे डिपेंड करता है, लेंथ पे, मास ऑफ बॉब पे और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पे। तो ड्राइव करो expression, derive the expression for its time period. Time period depend किस पे करता है, मास पे, लेंथ पे और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पे। ठीक है, तो प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाएँगे तो कांस्टेंट आएगा, मास पे, लेंथ पे और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पे। कुछ मत करो, आप डायमेंशंस रखो, M zero L zero T one, K की कोई डायमेंशन नहीं, मास की एम वन, लेंथ की एल वन और एक्सेलरेशन की L one T minus two. ठीक है, देखो one multiply by A, one multiply by B plus C, क्योंकि यहाँ पे भी है ये एल, टी के पावर माइनस टू सी। फिर वही on comparing power of M L T, A आ गया ज़ीरो, बी प्लस सी भी आ गया ज़ीरो और one equal to minus two C, तो सी आ गया माइनस हाफ।
B equals to minus C, तो बी आ गया माइनस ऑफ माइनस हाफ, यानी कि प्लस हाफ। ठीक है, तो अब हमारे पास कौन कौन सी वैल्यू आ गई, ए आ गया, सी आ गया, बी आ गया, तीनों आ गए। उठा के इस इक्वेशन में रख देंगे, देखते हैं। T is equals to K M G और क्या था L, इनकी पावर थी ए बी सी, और ए बी सी की पावर हमने रखी zero, half, minus half. Check कर लो एक बारी, हाँ ठीक है। तो जिसकी पावर ज़ीरो होती है उसकी वैल्यू तो वन बन जाती है, और जिसकी पावर नेगेटिव हो वो इन्वर्स में आ जाता है बटे में। और हाफ का मतलब स्क्वायर रूट, एक्सपेरिमेंटल कैलकुलेशन से के की वैल्यू आई टू पाई। चलो एक और क्वेश्चन है यहाँ पर, वो है विस्कोसिटी की फोर्स पे। ठीक है, जो फोर्स होती है लिक्विड की, ये हम ना उसमें पढ़ेंगे हाइड्रोडायनेमिक्स में। जैसे मान लो एक, एक पाइप है, उसमें से पानी निकल रहा है, तो उसमें जो फोर्स है वो किस किस चीज़ पे डिपेंड करती है, विस्कोसिटी पे, वेलोसिटी पे और रेडियस ऑफ पाइप पे। ठीक है, विस्कोसिटी की डायमेंशन आपको एनसीईआरटी में मिल जाएगी और मैंने करवाई भी थी आपको, ठीक है, जिस लेक्चर में कराई थी पीछे उसमें देख लेना। इस एक्सप्रेशन को भी इसी तरीके से सॉल्व करेंगे। यहाँ पे आपकी एप्लीकेशन ऑफ डायमेंशन के क्वेश्चन, एप्लीकेशन ऑफ डायमेंशन का पोर्शन खत्म, एनसीईआरटी से इसके क्वेश्चन करो। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में हम उठाएंगे एरर। तब तक राधे राधे।